आप सभी जेनेरिक दवाइयों के बारे में तो जानते ही होंगे और ये भी जानते होंगे कि जेनेरिक दवा ब्रांडेड दवा की तुलना में काफ़ी सस्ती आती है, लेकिन जेनेरिक दवाओं को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन होता है, जैसे कि इन जेनेरिक दवाओं और ब्रांडेड दवाओं में क्या अंतर होता है, क्या जेनेरिक और ब्रांडेड दवा की गुणवत्ता में फर्क होता है और यह जेनेरिक दवा kaha milti hai। तो चलिए जानते हैं इस सवालों के जवाब। ब्रांडेड दवाई क्या होती है? ब्रांडेड दवा उस दवा को कहा जाता है जिसे कोई कंपनी बनाए और अपने नाम से ही बेचे। जैसे दर्द और बुखार में काम आने वाली पैरासीटामोल को क्रोसिन के नाम से भी बेचा जाता है, तो ये ब्रांडेड दवाई हुई। आमतौर पर जब कोई दवाई कंपनी किसी नई दवा की खोज करती है तो वह उस दवा को पेटेंट अपने नाम से करवाती है और यह पेटेंट लगभग 20 सालों के लिए होता है। अब जब तक उस दवा का पेटेंट उस कंपनी के पास है तब तक उस दवाई को बनाने या फिर निर्माण करने और उस दवा को आप आगे शोध करने के अधिकार सिर्फ खोज करने वाली कंपनी के पास होता है, या फिर ऐसा वो कंपनी कर सकती है जो उस दवा को खोज करने वाली कंपनी से पेटेंट खरीद ले या उससे निर्माण के अधिकार प्राप्त कर ले। आपको बता दें कि इन अधिकारों को बदलने की खोज करने वाली कंपनी दवाई को रॉयल्टी दी जाती है। जेनेरिक दवाई क्या होती है? आपको बता दें कि कोई भी दवा एक तरह का केमिकल या फिर सॉल्ट होता है। कंपनी रिसर्च के बाद अलग-अलग बीमारियों के लिए इन्हें बनाती है, लेकिन आपको बता दें कि जेनेरिक दवा जिस साल्ट या फिर केमिकल से बनी होती है उसी के नाम से जानी जाती है। इसे ऐसे समझा जा सकता है कि बुखार में काम आने वाली पैरासीटामोल अगर कोई कंपनी इसी के नाम से बेचती है तो वो जेनेरिक दवा कहलाती है। अगर इसे किसी ब्रांड जैसे कि केरोसिन के नाम से बेचा जाता है तो ये ब्रांडेड दवाई हो जाती है। आपको शायद ये बात जानकर हैरानी होगी कि बुखार, खांसी और बदन दर्द जैसी परेशानी जो हमें आए दिन होती रहती है, इनके लिए जेनेरिक दवा सिर्फ 10 पैसे से लेकर 1.5 रुपए प्रति टेबलेट तक मिल जाती है, जबकि ब्रांडेड दवा में इनकी कीमत 1.5 रुपए से लेकर 35 रुपए तक पहुंच जाती है। अक्सर कई लोगों को लगता है कि जेनेरिक दवा और ब्रांडेड दवा की गुणवत्ता क्वालिटी में अंतर होता है, लेकिन आमतौर पर इनमें कोई अंतर नहीं होता है। जानकारी के लिए बता दें कि देश में ऐसा कोई डाटा उपलब्ध नहीं है जिसमें कि ब्रांडेड दवा और जेनेरिक दवा की गुणवत्ता क्वालिटी की तुलना की जा सके। साथ ही बता दें कि गैर ब्रांडेड दवा खासकर जो कि सरकार द्वारा खरीदी जाती है, उनकी गुणवत्ता में कमी देखी गई है। जेनेरिक दवाई सस्ती क्यों होती है? और ये बात हम सभी जानते हैं, लेकिन इन दवा के सस्ते होने के कारण क्या है? आपको बता दें कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इनके प्रचार प्रसार पर पैसा खर्च नहीं किया जाता है। आपको बता दें कि फार्मा कंपनी ब्रांडेड दवाइयों की रिसर्च पर, पेटेंट पर और विज्ञापन पर बहुत सारा पैसा खर्च करती है। यही एक कारण है ब्रांडेड दवाई के महंगे होने का, जबकि जेनेरिक दवाइयों की कीमत सरकार द्वारा तय की जाती है और इसके प्रचार पर ज्यादा खर्च नहीं किया जाता है। आपको बता दें कि जेनेरिक दवाई ब्रांडेड के मुकाबले 10 से 20 गुना तक सस्ती होती है, तो इस वजह से जेनेरिक दवाई सस्ती होती है।